नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम BEERU द्विवेदी है। मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप बेहद खुश और अच्छे और स्वस्थ और मस्त होंगे, आपका परिवार भी बेहद उम्दा होगा। आइए आज हम बात करते हैं बाल मनोविज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि आगे आने वाला UP TET हो या CTET हो या super TET हो, कहीं ना कहीं आपको ये प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे। जितने भी लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें। आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, अपने चिंतन में अवधारणात्मक परिवर्तन हेतु विद्यार्थियों को सक्षम बनाने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो जो शिक्षक को करना चाहिए वो स्पष्ट और आश्वस्त करने वाली व्याख्या देनी चाहिए। डी ऑप्शन एकदम सही है। बात आई है चिंतन की, तो बता दें चिंतन जो है चार प्रकार का होता है। प्रत्यात्मक चिंतन, प्रत्यक्षात्मक चिंतन, कल्पनात्मक चिंतन और तार्किक चिंतन। इन चारों चिंतनों में जो तार्किक चिंतन है ये उच्च कोटि का चिंतन होता है, याद रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। प्राथमिक विद्यालय के कक्षा कक्ष के संदर्भ में सक्रिय बाध्यता का क्या कारण है? बात सक्रियेशन की हो रही है कि बालक जो है कैसे जो है कंसंट्रेट करके पढ़ता है, तो जांच पड़ताल, प्रश्न पूछना और वाद विवाद करना, ये क्या है? ये कक्षा कक्ष के संदर्भ में सक्रियता को दर्शाता है। सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। जब विद्यार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाता है तब उनके सीखने का वक्र कैसा होता है? तो जब हम समाज में बैठकर एक दूसरे से चर्चा पर चर्चा करते हैं तो जो हमारे सीखने का कर्व है, लर्निंग का कर्व है, वो ग्रोथ करेगा। इसलिए ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है, बेहतर होगा, हम कुछ ना कुछ सीखेंगे वहाँ से। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे में भिन्न होती है, किंतु यह डैश डैश एक ही नमूने का अनुमन, अनुगमन करती है। तो ये जो नमूना है वो क्रमबद्ध और व्यवस्थित है। डी ऑप्शन एकदम सही है। ऐसा नहीं है कि पहले जो है बालक का जो है सिर का विकास हो फिर पैर का हो, तो किसी में पैर का पहले होने लगे सिर का, ऐसा थोड़ी है। ये क्रमबद्ध और व्यवस्थित ही होता है ये विकास। डी ऑप्शन करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। छोटे विद्यार्थियों को कक्षा कक्ष में समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, जिससे क्या होता है? हम जब समवयस्कों के साथ अंतःक्रिया करने के लिए कक्षा में प्रोत्साहित करते हैं बालक को, तो वो पढ़ने के दौरान जो है वो सोशल एक्टिविटीज यानी कि सामाजिक कौशल स्किल, सोशल स्किल को अपने में डेवलप कर लेता है, सीख लेता है। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अगर अंतःक्रिया की बात की बात आ जाए कि किसने की थी सामाजिक अंतःक्रिया की, तो लेव वाइगोत्स्की का नाम याद रखिएगा, ये एक रूस के मनोवैज्ञानिक थे। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। जब एक निर्योग बच्चा पहली बार विद्यालय आता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? मान लीजिए अधिगम डिसेबिलिटी से ग्रस्त कोई बालक विद्यालय पहली बार आ रहा है तो उसके लिए हमें सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता से चर्चा करनी चाहिए। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अब बात आई है अधिगम निर्योग्यता की, तो बता दें अधिगम निर्योग्यता की बात 1961 में सैमुअल अलेक्जेंडर क्रिक ने की थी, याद रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है? तो जो बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है वो है सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं। ऐसा नहीं है कि जितने दो बालक जो है कभी भी एक समान गति से उनका विकास नहीं होगा। अगर एक समान गति से होता तो फिर व्यक्तिगत विभिन्नता कहाँ से आती? तो याद रखिएगा कि सी ऑप्शन एकदम गलत है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका है? तो जो आकलन करने का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका है वो है शिक्षण अधिगम में अंतर्निहित हो। मतलब हम जब पढ़ा रहे हैं तो पढ़ाने के साथ साथ ही हम जो है C C E कंपर कंप्रहेंसिव कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन हमारा यही कह रहा है कि पढ़ाने के दौरान ही हम सतत और व्यापक मूल्यांकन की प्रक्रिया को सारगर्भित करते हुए चलें, इसलिए ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। चौदह वर्षीय देविका अपने आप से पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रही है। वो क्या विकसित कर रही है? तो जो देविका है वो स्वायत्तता विकसित कर रही है, सेल्फ डिपेंडेंसी, यानी कि बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जॉन ड्यूई के अनुसार समुचित नहीं है? तो जो जॉन ड्यूई के अनुसार समुचित नहीं है वो है कक्षा में प्रजातंत्र का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। बिल्कुल गलत है, क्योंकि कक्षा में जब प्रजातंत्र का स्थान ही नहीं होगा तो बालक अपने आप को वहाँ महत्वपूर्ण ही नहीं समझेगा, वो दबा रहेगा, वो अपनी बात को आपके सामने नहीं कर पाएगा। इसलिए ए ऑप्शन एकदम सही है। बात आई है प्रगतिशील शिक्षा की, तो बता दें कि इसके जनक जो है वो जॉन डीवी ही हैं, ये भी आप नोट रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। एक पीटी शिक्षक है जो क्रिकेट के खेल में अपने विद्यार्थियों के क्षेत्र रक्षण यानी कि फील्डिंग ग्रुप को सुधारना चाहता है। निम्न में से कौन सी युक्ति विद्यार्थियों को अपना लक्ष्य प्राप्त करने में सर्वाधिक सहायता हो?
तो जो सर्वाधिक सहायता करेगा वो होगा विद्यार्थियों को क्षेत्र रक्षण का अत्यधिक अभ्यास करवाया जाए। जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो practice is is better than practice क्या है, एक जो है कह सकते हैं अभ्यास से क्या होता है, अभ्यास से हम किसी पर्टिकुलर प्रोसेस को ऐसे हम डेवलप्ड कर लेंगे उसको अभ्यास के माध्यम से कि फिर हम उसमें प्रवीण हो जाएँगे। इसलिए ए ऑप्शन एकदम सही है। खेल के मैदान में हम बालकों को ले जाएँगे, उनसे वैसे ही फील्डिंग करवाएँगे, क्षेत्ररक्षण करवाएँगे, खिलवाएँगे, ताकि उनमें जो कमियाँ हैं वो उनको दूर कर पाए। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, निम्न में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है? तो शिक्षण के बारे में जो सत्य नहीं है वो है शिक्षण अन्वेषण है। डी ऑप्शन एकदम सही है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत अधिक महत्व दिया गया है। तो जो गुणवत्ता आयाम के अंतर्गत शीर्षक को महत्व दिया गया है वो है बालक के लिए ज्ञान के संदर्भ में संरचित अनुभवों को। बात आई है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 की, तो बता दें कि पाठ्यचर्या राष्ट्रीय 2005 रविंद्रनाथ टैगोर जी के निबंध सभ्यता और प्रगति से लिया गया है और एनसीएफ जो 2005 है वो करके सीखने पर बल देता है, रटंत प्रणाली को छोड़ने की बात करता है, ये बड़े-बड़े व्याख्यानों की बात नहीं करता, नोट रखिएगा। ये बालक को केंद्र में मानकर सिर्फ करके सीखने पर बल देता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उपयोग करना क्या कहलाता है? तो ये है ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, यानी कि सीखने में स्थानांतरण। मान लीजिए आप जब संस्कृत विषय पढ़ते हैं और संस्कृत विषय की आधी से ज़्यादा चीज़ें आपको हिंदी विषय सीखने में मदद कर रही हैं, तो ये सीखने का क्या है, ये सीखने का एक स्थानांतरण है, नोट रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या है? तो अनुभव द्वारा जो व्यवहार में परिवर्तन है वही तो सीखना है। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, सांख्यिकी में वह रेखा चित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है वो क्या कहलाती है? तो वो स्तंभाकृति कहलाती है। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं किस अवस्था में बालकों में नई खोज करने और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। तो जो खोज है और जो प्रवृत्ति है घूमने की, ये किशोरावस्था में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, अधिगम अंतरण का थार्नडाइक सिद्धांत कहा जाता है। तो जो अधिगम अंतरण का थार्नडाइक सिद्धांत है वो है अनुरूप तत्वों का सिद्धांत। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? तो जो अभिप्रेरणा है यह कोई वंशानुक्रम का नियम नहीं है, ये एक मोटिवेशन है जिसके माध्यम से हम बालकों को मोटिवेट करते हैं, किसी भी कार्य को करने के लिए उत्साहित करते हैं, प्रोत्साहन देते हैं, वो अभिप्रेरणा कहलाती है। ये कोई वंशानुक्रम का नियम नहीं है। बात आई है वंशानुक्रम की, तो बता दें हेरिडिटी जो है इसके जो फादर हैं वो ग्रेगर जॉन मेंडल को माना जाता है, जो हॉलैंड के ऑस्ट्रिया के निवासी थे। इन्होंने मटर और चूहों पर अपने प्रयोग को गति दिया था, नोट रखिएगा। बात करते हैं अगले प्रश्न की। मन का मानचित्रण संबंधित है, तो जो मन का मानचित्रण है वो मन की क्रियाशीलता और अनुसंधान से संबंधित है। डी ऑप्शन एकदम क्लियर है। बात आई है मानचित्र की, तो बता दें मानचित्र की बात सबसे पहले अनेक जी मेंडर ने की थी, नोट रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। विशेष रूप से प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों की सीखने संबंधी समस्याओं को संबोधित करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? तो हम बालक को प्राथमिक स्तर पर जो अच्छे से संबोधित कर पाएंगे, समझा पाएंगे, पढ़ा पाएंगे, वो है सरल और रोचक सहायक सामग्री के प्रयोग से। इसको हम कह सकते हैं टीएलएम, यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल। जितना अधिक हम जो है टीचिंग लर्निंग मटेरियल का प्रयोग करेंगे उतना ज़्यादा बच्चा जो है प्रत्यक्ष अनुभव के माध्यम से सीख पाएगा। सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। कक्षा में जो विद्यार्थी प्रश्न पूछते हैं उन्हें क्या करना चाहिए? तो उन्हें लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, याद रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किसने किया? तो जो किंडरगार्टन पद्धति है इसके प्रतिपादन है फ्रॉबेल ने किया था। किंडरगार्टन ये जर्मनी में खोली गई थी, जो कि खेल विधि के भी जनक फ्रॉबेल माने जाते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की। फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिकीकरण कहाँ होता है? तो जो फ्रायड हैं इनके अनुसार हमारे मूल्यों का जो आंतरिकीकरण है वो इदम में होता है। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। किस व्यवहारवादी ने कहा था मुझे नवजात शिशु दो दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूँ बना सकता हूँ? तो ये कथन जे बी वाटसन का है। सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। ध्यान आकर्षित होने में डेड डैश की भूमिका प्रमुख होती है। तो जो उद्दीपन की सक्रियता है, ध्यान आकर्षित होने में किसकी भूमिका प्रमुख होती है? तो जो उद्दीपन की तीव्रता है दोस्तों वो ध्यान आकर्षित करने में प्रमुख होती है। उद्दीपन की तीव्रता ही जो है वो कहीं ना कहीं मेंटलिटी एबिलिटीज को, कंसंट्रेशन थिंकिंग एबिलिटी को डेवलप करती है। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। डैश डैश छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। तो प्रेरणा जो है वो छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला होती है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? तो यह किशोरावस्था में बालक जो है अपने समूह का सक्रिय मेंबर बन जाता है, याद रखिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की।
बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को भूमिका निभानी चाहिए। तो बच्चे को जो सीखने में माता-पिता को भूमिका है वो अग्रोन्मुखी निभानी चाहिए। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है या विचार किससे संबंधित है? तो विकास निरंतर चलता रहता है, जन्म से मृत्यु तक विकास की जो गति है वो बराबर चलती रहती है और ये निरंतरता का सिद्धांत है। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। डैश डैश में अपने चिंतन और समस्या समाधान को व्यवस्थित करने की क्षमता शामिल होती है। तो यह मध्य संज्ञानात्मक कौशल है, बिना संज्ञान के हम कैसे शामिल कर पाएंगे? या आप नोट रखिए, ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। शिक्षण में पाठ्यक्रम संबंधी क्रियाओं का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो जो शिक्षण में पाठ्यक्रम संबंधी क्रियाएं हैं वो हैं शिक्षण को रोचक, सुग्राह्य और प्रभावशाली बनाने के लिए। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। संपूर्ण पाठ्यक्रम के सभी पक्षों के मूल्यांकन के लिए एक निश्चित समय में विद्यार्थियों की परीक्षा लेनी है, ऐसे में विद्यार्थियों से किस प्रकार के प्रश्न पूछना अधिक उचित है? तो वस्तुनिष्ठ पूछ लीजिए, क्योंकि इन वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में वैधता, विश्वसनीयता भरपूर होती है। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति समाज मिति प्रविधि के अनुपयुक्त है? अनुपयुक्त पूछ रहा है तो जो समाज मिति अनुपयुक्त है वो है किसी समूह में नेताओं को पहचानने में। अब बात आई है समाज मिति की, तो बता दें समाज मिति जो विधि के जो प्रतिपादक हैं वो जे एल मोरेनो हैं, नोट रखिएगा। ये थे आज के लगभग 40 से 45 प्रश्न। आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं और ऐसे ही निरंतर वीडियो आप चाहते हैं इस चैनल पर, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं जल्द ही आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching my video.